जयंत चौधरी ने ऐसा क्या बोल दिया संसद के अंदर कि पूरा जाट समाज आग से आग बबूला हो गया। सोचिए किस तरीके से किसानों को रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी तमाम तरीके के हथकंडे अपना रही है। पंजाब हरियाणा बॉर्डर से आने वाले किसानों से डर गई भारतीय जनता पार्टी और उनको रोकने के लिए जंजीरों का, बैरिकेड का और यहां तक कि सीमेंटेड के द्वारा बनाई गई दीवारें तक बना दी गई हैं। आखिर किसानों से इतना डर क्यों लग रहा है भारतीय जनता पार्टी को, जबकि विकास का डंका बजाने वाले देश के प्रधानमंत्री अपने दस सालों का चिट्ठा बताते बताते 110 मिनट तक सदन के अंदर भाषण देते हैं, जबकि छिहत्तर मिनट तो वो विपक्ष पे ही निशाना साधते हैं। वो कहते हैं कि दो हज़ार सैंतालीस का मैं विकसित भारत बनाना चाहता हूं, लेकिन सोचिए किसानों की नाराजगी बता रही है कि विकसित भारत बने ना बने, लेकिन कहीं ना कहीं किसानों से दहशत में जरूर है भारतीय जनता पार्टी। लगातार तेरह फरवरी को संसद का घेराव करने वाले किसान देश की राजधानी दिल्ली में आने वाले थे और चौसठ संगठन जो है, देश भर से चौसठ किसान संगठन जो है इसमें पार्टिसिपेट करने वाले थे, लेकिन बीजेपी ने डर की वजह से तमाम बॉर्डरों को बंद कर दिया गया है ताकि तमाम किसान भाई जो हैं वो दिल्ली में ना आ पाए, क्योंकि जो वादे कर कर किसान भाइयों को घर वापसी कराई गई थी, मोदी सरकार उन वादों को पूरा नहीं कर पाई। लेकिन जाट समाज इस बात से भी नाराज है कि चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न तो दिया, ये खुशी की बात है, लेकिन जयंत चौधरी बीजेपी में शामिल हो गए, ये तमाम जाट समुदाय का अपमान, जाट समुदाय के साथ साथ किसान, जाट, गुज्जर, मराठा, उन किसानों की शहादत शायद जयंत चौधरी भूल गए हैं जो लखीमपुर खीरी में हुआ। शायद वो हाथरस वाला कांड भूल गए हैं कि उनके ऊपर लाठीचार्ज कराया गया था। शायद वो उन तमाम लोगों के आंसू भूल गए हैं कैसे राकेश टिकैत की वो जो आंसुओं का जन सैलाब था। सोचिए मोदी सरकार ने क्या कुछ नहीं किया था किसानों को प्रताड़ित करने के लिए। वो अन्नदाता जिनकी वजह से हमारा पेट भरता है, उन्हीं को किस तरीके से प्रताड़ित किया गया, मानसिक शारीरिक प्रताड़नाएं दी गई। और आज जब देश की राजधानी में तेरह फरवरी को बड़ा आंदोलन होने वाला है, किसान फिर से दिल्ली आने वाले हैं, संसद घेराव करने वाले हैं, तानाशाह सरकार से अपनी मांगों को पूरा कराना चाहते हैं, फिर भी मोदी सरकार किस तरीके से उनको रोकने की कोशिश कर रही है। सोचिए, आजाद भारत में आप आंदोलन नहीं कर सकते, धरना प्रदर्शन नहीं कर सकते, लेकिन देश के प्रधानमंत्री देश को विकसित भारत बताते हैं। विकसित भारत में आपको आजादी नहीं है कि आप सरकार के खिलाफ कुछ बोलिए, सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कीजिए, क्योंकि ना सरकार को सोचना है जनता के बारे में और ना ही विपक्षी नेताओं को। जब विपक्षी नेता सत्ताधारियों के साथ मिलकर सदन में एक ही भाषा बोलने लगे तो सोचिए किस तरीके से लोकतंत्र की हत्या होती हुई नजर आती है, कैसे संविधान को एक कटघरे में खड़ा कर दिया जाता है। तमाम लोग ट्विटर पे अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और जयंत चौधरी के साथ साथ उन तमाम विपक्षी पार्टियों के नेताओं पर भी निशाना साधते हुए अपनी भड़ास निकाल रहे हैं, जो कहीं ना कहीं जनता के हक अधिकारों के साथ सौदा कर लेते हैं। वो उनके संवैधानिक अधिकारों पर संसद के अंदर जाने के बाद कहीं ना कहीं भूल जाते हैं और अपने पूरे समाज को एक कटघरे में खड़ा कर देते हैं। पंजाब हरियाणा बॉर्डर लगाई गई परमानेंट बैरिकेड, किसानों के 13 फरवरी को प्रस्तावित दिल्ली चलो कूच से पहले हरियाणा पुलिस ने कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए बा, बाड़ेबंदी शुरू कर दी, बैरिकेड को सीमेंटेड और कंक्रीट से ब्लॉक कर दिया। सोचिए, संविधान संविधान सबको आजादी देता है धरना प्रदर्शन करने की, कैसे धज्जियां उड़ाई जा रही हैं कि आप धरना नहीं कर सकते। देश की राजधानी में आके आप शांतिपूर्ण सर, पूर्ण तरीके से बैठकर सरकार से अपनी मांगों के लिए बात नहीं कर सकते। आप पूरे भारत की बात करें, तमाम राज्यों से ऐसी खबरें आती हैं कि लोग कहीं ना कहीं बेरोजगारी के लिए धरना दे रहे हैं, महंगाई से परेशान होकर धरना दे रहे हैं, असुरक्षा से होकर धरना दे रहे हैं, लेकिन सरकार और ना सरकार की चाटुकारिता करने वाले टीवी, अखबार, जातिवादी मीडिया जिनको कहा जाता है, मनुवादी मीडिया, इन खबरों को आपको नहीं दिखाएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको सरकार की चाटुकारिता करने से ही फुर्सत नहीं है। आगे जाट समाज आज स्वर्ग में बैठे चौधरी चरण सिंह का खून खौल गया, खौल उठा होगा जब उन्होंने उनके पोते ने सदन के अंदर उनकी तुलना किसानों पर अत्याचार करने वाले नरेंद्र मोदी से कर दी। तो जयंत चौधरी पर लोग लगातार निशाना साध रहे हैं। नेता की अभिलाषा चाह नहीं मैं सिद्धांत के चक्कर में पिसता जाऊं, चाह नहीं जनहित खातिर सड़कों पे उतरूं चिल्लाऊं, चाह नहीं मैं आदर्शों पर बोझ लिए सर पर ढोऊं, चाह नहीं ताकत वालों से टकराऊं, कुछ भी बोलूं, मुझे साथ ले लेना यारो, देकर पैसा या सम्मान, मैं तेरे गुण गाऊंगा फिर भाड़ में जाए हिंदुस्तान। तो लगातार किस तरीके से आज तमाम किसान भाई जो हैं वो हताश है, निराश है, लेकिन सोचिए उन्हीं के नेताओं ने किस तरीके से अपने ही समाज को धोखा दे दिया, अपने ही समाज के साथ गद्दारी की, अपने ही समाज के साथ उन तमाम किसान भाइयों की शहादतों को एक कटघरे में खड़ा कर दिया। तो सोचिए किस तरीके से किसान भाई जो हैं वो जयंत चौधरी से नाराज है और उनको सोशल मीडिया पर भी अनफॉलो करने का ट्रेंड शुरू कर दिया है। ये राजेंद्र पाल गौतम का वीडियो सुनिए।
हम मांग करते हैं भारत सरकार से कि भारत के बहुजनों की आवाज़, बहुजनों के मसीहा, उनमें सामाजिक व राजनीतिक चेतना जगाकर उनको हुक्मरान बनाने का सपना दिखाकर साकार करने वाले मान्यवर कांशीराम साहब, देश के तमाम मुख्यमंत्रियों में से सबसे अच्छे मुख्यमंत्रियों में से एक, पूरे बहुजन समाज की सशक्त आवाज़ आयरन लेडी के रूप में मशहूर बहन कुमारी mayawati जी, समाजवादी आंदोलन के जनक राम मनोहर लोहिया जी और पाकिस्तान के साथ दूसरे युद्ध में अपने रक्षा मंत्री के तौर पर कुशल नेतृत्व का परिचय देने वाले, जिनके तक प्रयास से पाकिस्तान से जीत के बाद अलग बांग्लादेश बनाने में भारत सरकार सफल हुई, बाबू जगजीवन राम, जिन्होंने विभिन्न विभागों में भारत सरकार में बेहतरीन काम किए। मैं इन चारों महापुरुषों को भी भारत रत्न देने की भारत सरकार से मांग करता हूं।
किस तरीके से नई दिल्ली के पूर्व मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने केंद्र सरकार के मान्यवर कांशीराम के साथ साथ यूपी की पूर्व मुख्यमंत्री mayawati को भी भारत रत्न देने की मांग की है। भारत सरकार का ये निर्णय है, सभी को स्वीकार है, स्वागत है इस फैसले का, लेकिन कहीं ना कहीं उन तमाम महापुरुषों को भी मिलना चाहिए जिन्होंने बहुजन समाज के लिए तमाम संघर्ष भरे रास्तों पर चलकर बहुजन समाज के लिए एक इतिहास कायम किया। भारत सरकार से ये अपील है कि तमाम बहुजन नेताओं को जिन्होंने बहुजन समाज के लिए हक अधिकारों के लिए तमाम संघर्ष किए, उनको भी भारत रत्न देने का कष्ट करें। इसके साथ साथ आप कुछ बोल, आप कुछ को बोलने की अनुमति नहीं देते और कुछ को नहीं बोलने की अनुमति देते। सदन में मल्लिकार्जुन खड़गे ने आज जब जयंत चौधरी अपना स्पीच दे रहे थे तो उन्होंने धनखड़ को उपराष्ट्रपति के सामने अपनी बात रखी कि आप उन नेताओं को क्यों अपनी बात नहीं रखने देते हैं जो लगातार बहुजनों के हक अधिकारों के साथ साथ सोशल जस्टिस की बात करते हैं, बीजेपी की नीतियों को एक्सपोज करते हैं। सोचिए, ओवैसी ने आज पार्लियामेंट के अंदर कहा बाबरी मस्जिद हमारी है, बाबरी मस्जिद रहेगी और बाबरी मस्जिद जिंदाबाद के नारे लगाए। वीडियो हम गाइडलाइन की वजह से नहीं दिखा सकते हैं। वीडियो अंबेडकर नगर का बताया जा रहा है जिसमें एक दलित व्यक्ति को चार लोग बंदूक के दम पर धमका कर जाति सूचक गालियां दे रहे हैं और अपने पैरों को छूने के लिए जबरदस्ती उनको मानसिक और शारीरिक प्रताड़ना दे रहे हैं। ऐसे लोगों पर कठोर कार्रवाई होनी चाहिए और सोशल मीडिया पे ये वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। कांग्रेस श्रीनिवास वीवी ने कहा कि अब मोदी जी में इन्हें अपने दादाजी नजर आते हैं। क्या चौधरी चरण सिंह के प्रधानमंत्री रहते हैं वो 700 किसान की जान देते? क्या किसानों पर लाठियां चलने देते? ये बेतुका कंपैरिजन किसान नेता स्वयं चौधरी चरण सिंह का अपमान है। तो सोचिए आज सदन के अंदर जयंत चौधरी ने नरेंद्र मोदी जी की तुलना अपने दादाजी से कर दी, चौधरी चरण सिंह से उनकी तुलना कर दी कि मुझे नरेंद्र मोदी जी में चौधरी चरण सिंह दिखाई देते हैं। सोचिए कोई व्यक्ति किस तरीके से सत्ता के आगे घुटने टेक सकता है, इन सब बातों से आप साफ पता लगा सकते हैं।
इसके साथ साथ लोग सोशल मीडिया पे लिख रहे हैं, जब सारा विपक्ष बिक जाएगा तो लड़ाइयां लड़ेगा कौन, किसान कमेरे, मजदूर लड़ेंगे, हम लड़ेंगे। तो किसान भाई जो हैं वो लगातार सरकार के खिलाफ दिल्ली कूच करने के लिए तैयार है। पंजाब हरियाणा के बीच shambhu बॉर्डर पर प्र-, प्रशासन ने सीमेंटेड बैरिकेड और कंटीले तारों से सील किया। घग्गर नदी के ऊपर बना ब्रिज भी बंद किया। नदी के अंदर भी खुदाई हो रही है ताकि कोई वाहन पार ना हो सके। 26 किसान संगठन 13 फरवरी को पंजाब से दिल्ली कूच का ऐलान करेंगे और हरियाणा पुलिस ने डर की वजह से सोचिए किस तरीके से पंजाब से दिल्ली आने वाला रास्ता पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। ये पेपर की कटिंग देखिए कि मोदी सरकार अपनी तमाम नीतियों पर बात नहीं करती, न विपक्ष को बोलने देती, लेकिन बराबर प्रचार प्रसार करने में वो देश की नंबर वन पार्टी बन चुकी है। देश की राजधानी में आज पुस्तक मेला शुरू हो चुका है, 10 से 18 फरवरी तक लगेगा। अगर आप किताब के शौकीन हैं तो जरूर आइए, पढ़िए और अपने आसपास के लोगों को भी पढ़ाइए। लेकिन पेपर की कटिंग देखते हुए जरूर जाइए कि पेपर की कटिंग देखकर तो यही लग रहा है कि पुस्तक मेले का उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करने वाले हैं। ये जगह भी मोदी जी ने ले ली, जिसका नाम लिखा है उनको तो रहने देते साहब। तो सोचिए वर्ल्ड बुक फेयर का ये पेपर कटिंग आप देखिए कि किस तरीके से धर्मेंद्र प्रधान जो हैं वो कैबिनेट मिनिस्टर, एजुकेशन मिनिस्टर जो हैं वो आज उद्घाटन करने वाले थे, लेकिन उनका फोटो इस पूरे पेपर में कहीं नजर नहीं आ रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी प्रचार प्रसार वाली पार्टी है, वो लगातार विकास पर नहीं, वो जनता के हालातों पर नहीं, वो होर्डिंग कहाँ लगाना है, बेस्ट एड अपना कहाँ चलाना है, इस पर बात करती है और इस पर ही काम करती है। तो प्रचार प्रसार में देश के प्रधानमंत्री सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रधानमंत्रियों में शुमार हो चुके हैं। इन सब की गिरफ्तारी होनी चाहिए कि किस तरीके से अंबेडकर नगर में चार लोग बंदूक के निशाने पर दलित व्यक्ति को टॉर्चर कर रहे हैं। और रूबी का लियाकत, इनकी तो बात ही क्या करें, जातिवादी मीडिया की जब जब बात आती है तो मुझे तो लगता है कि इनको पत्रकार तक कहना जर्नलिज्म की भाषा में पत्रकारिता का ही अपमान होगा। रूबी का लियाकत ने मोहम्मद समी से सवाल किया कि आपको किस बात पर गुस्सा आता है। मोहम्मद समी का जवाब था, जब आप अपने प्रोफेशन में चोरी करते हैं तो लोगों पर बहुत चिढ़ लगती है। इस जवाब से स्टूडियो में बैठे तमाम लोग समझ गए, लेकिन रूबी का बेचारी हंसकर अपना मन हल्का कर रही थी। तो सोचिए अब लगातार लोग चाटुकार मीडिया के सामने भी उनकी पोल पट्टी खोलते हुए नजर आते थे। एक शो में अंजना ओम कश्यप को ईमानदार पत्रकार कह दिया था अखिलेश यादव ने, तो वो तिलमिला गई थी।
आखिर ईमानदार पत्रकार कहने में कौन सा उनका अपमान है? तो इससे तो साफ ही पता चलता है कि देश की भ्रष्टाचार मीडिया, टीवी अखबार में बैठे जातिवादी, मनुवादी अपना काम नहीं कर रहे हैं। इसीलिए मोदी सरकार जो है वो लगातार विपक्षी नेताओं को अपने पाले में लाने के लिए खुलेआम गुंडागर्दी कर रही है। सोचिए, भारत रत्न दे रही है, हम भारत सरकार का स्वागत करते हैं इस फैसले का। इस फैसले से पूरा जाट समाज, किसान समाज खुश है कि चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दिया जा रहा है, लेकिन उनके वोट की क्यों, उन, उनके वोट को किस तरीके से मिसयूज किया जा रहा है, ये वही जयंत चौधरी हैं जो लगातार किसान भाइयों के लिए आवाज उठाते थे और आज किस तरीके से सदन में चौधरी चरण सिंह की तुलना देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कर दी। तो सोचिए, देश का विकास तब तक नहीं हो सकता जब तक सरकार से काम करवाने वाला सड़कों पर मजबूत विपक्ष नहीं होगा। मजबूत सरकार से मजबूर सरकार से ज्यादा मजबूत विपक्ष होना भी बेहद जरूरी है। लगातार आप ईडी के डर से, सीबीआई के डर से, अपने ऊपर जांच, पुलिस कार्रवाई की डर से अगर बोलना बंद कर देंगे तो सोचिए उन समाज की तरफ एक बार जरूर देखिएगा जिन्होंने बड़ी उम्मीदों के साथ उज्जवल भविष्य की कल्पना कर कर आपको सत्ता में भेजा और आप उनके पूरे अरमानों पर पानी फेर दे रहे हैं। आप असल में अपना समर्थन करके सरकार के साथ उन तमाम समाज को एक कटघरे में खड़ा कर दे रहे हैं, उनके तमाम बच्चों को एक अंधकार की ओर लेके जा रहे हैं। इसलिए आपको भी एक मजबूत नेता ही चुनना होगा और सोचिए जो अपनी विचारधारा के प्रति एकदम कट्टर हो, ना कि इस तरीके से कि बीजेपी सरकार के सामने वो अपने घुटने टेक दे। इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी में बैठे देश के सत्ताधारी लोग किसानों से डर चुके हैं और तमाम बॉर्डरों को सील कर दिया गया है, बैरिकेड लगा दिए गए हैं और 13 फरवरी को देश की राजधानी में संसद घेरने आने वाले 26 किसान संगठन संगठन से भारतीय जनता पार्टी इस तरीके से बौखला गई है कि उनको रोकने के लिए तमाम हथकंडे अपनाने के लिए वो मजबूरन क्रूरता पर उतर आई है। सोचिए, अब बात किसानों पर आई है। किसानों से पिछली बार भी बीजेपी को पीछे हटना पड़ा था और इस बार भी 24 में भी कुछ ना कुछ बड़ा दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी इस बार किसानों के आगे कौन सा जुमला छोड़ेगी, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके विपक्षी नेता भले ही बिक जाए लेकिन social media आपकी आवाज उठाता रहेगा और उठाता है। और इस वीडियो को आप घर घर तक शेयर कीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।